जैसंकर जी, जैस्वीराम, सीतारा, भारार, महादियो, इस बीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं गड़ेश चौत, यानि संकस्थी चतुर्थी, जिसे तिल चौत भी कहते हैं, इसमें भगवान गड़ेश की पूजा की जाती है, इसमें सकट माता की पूजा होती है, जो माताए संकस्थी चतुर्थी का वरत करती है, उनकी संतान की आयोदेर होती है, उनकी संतानों की उन्नती होती है, उनका यास पढ़ता है, इसमें चंद्रदेव को अर्ग दिया जाता है, इसमें भगवान गड़ेश की पूजा करने से जी, उनकी सभी संकट टल जाते हैं, क्योंकि स तकट चतुर्थी सभी संकटों को हनने वाली होती है। इसका अपने आप में बहुत बड़ा प्रुभाव है। अगर संभव हो तो इस दिन माताएं गड़ेशी के बारा नामों को अवश पढ़ें जो हर प्रकासे कल्यान करने वाली होते हैं। चाहे इन बारा नामों को भूग लगाएं। धूप तीपक भी जलाएं और वहीं यदि धन की कमी आ रही है तो इस दिन सुबा की पूजा में भागवान गड़ेश को गुर का भूग लगाएं। फिर शाम की पूजा करने की बाद जब आप पारण करें तो इसी गुर को भागवान गड़ेश से ले